Hello everyone, welcome to our channel Intensive Study. Today our topic is mensuration and the question is the perimeter of a regular pentagon is 100 centimeter. How long is its each side? देखिए MENSURATION को हिंदी में कहते हैं क्षेत्रमिति। इसमें आज हमारा क्वेश्चन है, हमें PERIMETER फाइंड करना है। PERIMETER को हिंदी में कहते हैं परिधि। किसका PERIMETER फाइंड करना है? रेगुलर पेंटागन का। पेंटागन होता है पंचभुज, यानी जिसके पांच भुजाएं होती हैं, यानी जिसके फाइव साइड्स होते हैं। How long is its each side? Pentagon का जो PERIMETER है वो हंड्रेड सेंटीमीटर है, यानी इसकी परिधि सौ सेंटीमीटर है। हमें इसका एक साइड बताना है। पेंटागन कैसा है? रेगुलर है, यानी इसके हर साइड इक्वल है। कैसा फिगर बनेगा ये देखिए, इस तरीके से हमारा पेंटागन बनेगा। ये साइड थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है, इसको आप समझ लीजिए, ये भी सीधा ही है। और इस तरीके से A B C D E, A से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ई और ई से ए, इस तरीके से इसके कितने साइड्स हैं? One two three four five, five sides होते हैं एक पेंटागन के, एक पंचभुज के। अब हमें बोला है कि इसका PERIMETER हंड्रेड सेंटीमीटर है। तो सबसे पहले हमें ये जानना है कि PERIMETER क्या होता है। Perimeter is sum of all sides, सारे साइड्स का टोटल, यानी जितने साइड्स हैं, इसके जो साइड्स हैं, या इसे आप बाउंड्री भी कह सकते हैं, तो बाउंड्री का टोटल या साइड्स का टोटल ही PERIMETER होता है, जिसे हम हिंदी में परिधि कहते हैं। अब हमें जो क्वेश्चन में बोला गया है पहले हम उतना लिखेंगे। The perimeter of a regular pentagon is hundred centimetre. पहले जितना क्वेश्चन में स्टेटमेंट दिया गया है उतना आप लिख लें। अब हमें क्या करना है, हमें इसकी एक साइड बतानी है, ईच साइड। तो हमें पता है कि एक पेंटागन में कितने साइड्स होते हैं, फाइव साइड्स होते हैं। We know a pentagon has five sides. तो हम क्या करेंगे, a pentagon has five sides, length of each side. देखिए लेंथ ऑफ ईच साइड का मतलब है लेंथ ऑफ वन साइड, यानी एक साइड इसकी कितने की है, सारे साइड्स को ऐड करके तो हंड्रेड है, मगर एक साइड कितने की है। तो बस आपने क्या करना है, जितना PERIMETER दिया गया है हंड्रेड सेंटीमीटर, इसको आप इसके टोटल साइड से डिवाइड कर दीजिए। इसमें टोटल साइड्स कितने होते हैं, फाइव, तो बस हंड्रेड को फाइव से डिवाइड कर दीजिए। जब आप हंड्रेड सेंटीमीटर को फाइव से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, देखिए इसको यहीं पर डिवाइड कर लेते हैं। सबसे पहले फाइव को हम टेन से डिवाइड करेंगे, हंड्रेड से नहीं, पहले टेन से डिवाइड करेंगे। फाइव टू ज़ा टेन होता है, पीछे एक ज़ीरो बच जाएगा, वो ज़ीरो आप यहाँ पर लिख देंगे। तो जब आप हंड्रेड को फाइव से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा ट्वेंटी सेंटीमीटर।
यानी कि इस पेंटागन का हर साइड 20 सेंटीमीटर है। 20 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर, ये भी 20 और ये भी 20। जब हम इस 20 को ऐड करेंगे, 20 plus 20 40, 40 plus 20 60, 60 plus 20 80 and 80 plus 20 100। तो देखिए हमने इसकी जो एक साइड है वो बिल्कुल सही पता कर ली है। तो इसी तरीके से अगर आपको कोई भी फिगर दिया जाए जो रेगुलर हो, यानी जिसके सारे साइड इक्वल हों, सारे साइड बराबर हो, जैसे इसका हर साइड 20 सेंटीमीटर है, तो बस आपने क्या करना है, PERIMETER को उसके साइड से डिवाइड कर देना है। जैसे इस पेंटागन में कितने साइड है, 5, PERIMETER कितना है, 100, तो बस आपने PERIMETER से इस 5 को डिवाइड कर देंगे तो आपको एक साइड का मेजरमेंट पता लग जाएगा। बस इतना सा ही इस क्वेश्चन में समझने के लिए है। So if you liked the solution of this question, please hit the like button, share this video, do SUBSCRIBE our channel and also press the bell icon. Thank you very much.